Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही इजी और सिंपल सा नेक का डिज़ाइन शेयर करूंगी, जिसके लिए मैंने ये लेस ली है। तो सबसे पहले हम नेक की कटिंग करेंगे।
नेक की ब्रॉडनेस 5 इंच रखनी है, तो हम 2.5 इंच पर निशान लगाएंगे बुकरम को फोल्ड करने के बाद। और नेक की लंबाई 7 इंच रखूँगी। आप इसकी लंबाई और चौड़ाई अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो इस तरह से निशान लगा देंगे 2.5 इंच का इधर, और फिर ऊपर वाले निशान और नीचे वाले निशान को इस तरह से मिला देंगे। इस नेक की शेप स्वीट हार्ट गले की रहेगी। तो 4 इंच पे निशान लगाने के बाद एक निशान इस तरह से लगाएंगे और नेक की कटिंग कर देंगे इस तरह से।
नेक की कटिंग करने के बाद हम इसको कपड़े पर सिल देंगे इस तरह से, और फिर नेक के कपड़े को फोल्ड करते हुए सेंटर में कट लगाएंगे। कुर्ती पर भी कट लगा हुआ है और कुर्ती के कट से और नेक के कपड़े के कट को सेंटर में रखते हुए पिनअप कर देंगे और सिलाई लगा देंगे। बुकरम के किनारे वाली साइड सिलाई लगाएंगे इस तरह से और एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे। कट्स लगा देंगे। कट्स लगाते हुए ध्यान रहे कि हमारे सिलाई वाला धागा ना कट पाए और नेक को उल्टी साइड फोल्ड करते हुए इस तरह से नेक के ऊपर सिलाई लगा देंगे इस तरह से। सिलाई लगाने के बाद नेक के ऊपर हम लेस लगाएंगे। लेस को मैं नेक की तरफ से थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए लगाऊंगी। आप चाहें तो इसको मिलाकर भी लगा सकते हैं। और इस तरह से कोना बना देंगे। कोने के ऊपर इस तरह से सिलाई लगाएंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, एक्स्ट्रा लेस कट कर देंगे और अब लेस की दूसरी साइड भी सिलाई लगा देंगे।
इस तरह से। ये देखिए हमारा नेक बनकर तैयार हो गया है। कुर्ती का दामन मैंने ऑलरेडी फोल्ड कर रखा है। जो लेस हमने नेक पर लगाई थी वही लेस अब हम कुर्ती के दामन पर भी लगाएंगे। कुर्ती के दामन की वाली साइड भी मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़कर ये लेस लगाई है। आप चाहें तो इसको मिलाकर भी लगा सकते हैं। ये देखिए एक्स्ट्रा लेस कट कर देंगे और लेस की दूसरी वाली साइड भी इसी तरह से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए
फाइनल बनने के बाद ये डिज़ाइन कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।